गैस आज के इस वीडियो बे कि ऱूम लोग बात करने वाले हैं देट के बारे में और देत इतनी important चीज़ है java script के अंधर कि कि आप लोगों को पता होना चाहिए किस तरह देट को set करते हैं किस तरहने से date को प्राप्त करते हैं किस तरह से date को initialize करते है और date object क्या होता है तो चलो यहां पर date object के बारे में बात कर ले तो मैं चाहता हूं कि आप लोग जल्दी से मेरी web development की जो playlist है उसको access कर लो अगर नहीं कर आए भी तक यहां क्लिक करके bookmark करना है और यहां क्लिक करके save कर लेना playlist को चलो बागे बढ़ते हैं जल्दी से यहां पर मैं बनाने वाला हूं tute59.html ठीक है तो यहां पर एक नई फाइल बनाओंगा tute59.html और यह जो फाइल के अंदर सबसे पहले सबसे पहले HTML की boilerplate मैंने एक extra character लगा दिया कोई बात नहीं और यहां पर जल्दी से मैं क्या करूँगा zoom in करूँगा और zoom in करने के बाद div.container this is a container और उसके बाद क्या होगा कि यहां पर मैं लिख देता हूं javascript dates और अब यहां पर मैं जल्दी से इसको live server पर open करके live आ जाता हूं और live आने के बाद यहां पर देखो this is a container यहां पर मैंने लिख दिया अब मैं जल्दी से यहां पर javascript लिखूँगा javascript जो लिखूँगा यहां जावस्क्रिप्ट है tutorial है तो इस script यहां पर लिखता हूं और यहां पर मैं सबसे पहले console.log डाल देता हूं this is a date and time tutorial ठीक है काफी तेस था वो कोई बात नहीं अब यहां पर आप लोग बोर नहीं होते हों मैं तेस टाइप करता हूं तो यहां पर this is a date and time tutorial मैंने लिख दिया ठीक है यहां पर हमारे पास primitive reference दो तरह के types होते है और यह object है जैसे कि मैंने पहले बात करी थी इस बारे में अब यहां पर अगर मैं console.log ना करूं तो क्या होगा यह जो date है वो मेरी print कर देगा लेकिन इस बारे बड़े format में print कर दी इसने मुझे IST में बता दी date और यहां पर जैसे कि आप लोगों ने देखा कि IST में मेरे पास date आ चुकी है तो यह करने के बात यह जो date है अभी आई जो print हुई जब मैंने यहां पर अपने new date के अंदर कुछ नहीं दिया तब इसने क्या क्या मुझे current date और time दिखाया अब एक दूसरी चीज मैं आपको बताना चाहता हूं नाओ one कर दूँ नाओ इसको कहना सही नहीं रहेगा मैं सिर्फ dt कर देता हूं उसका नाम ठीक है और मैं इसके अंदर क्या करूंगा date के अंदर आपको zero दे दूँगा मैंने आपर एक zero दे दिया date constructor के अंदर अब देखो इसने क्या print किया जैनवरी फर्स नाइटीन सेवेंटी साड़े पांच बजे इस्टी यह क्या है तो आप लोग सुचे यह क्या है तो यह वो टाइम है जहां से जिसको reference माना गया आप अगर इसके अंदर कुछ भी डालते हो जीरो डाला आपने अब मानलो मैंने आपर अगर दस डाल दिया तो मुझे बताए जाएगा यहां से 10 millisecond आगे का time और मैंने आपर 1000 डाल दिया तो मुझे यह स्कंड आगे का टाइ्म यहाँ से बताय जाए गा एक स्कंड लग गया यहाँ से तो जितने NASA मुझे चाहिए यहां से वो टेट मुझे में जाए गी तो स्कूर प्रत्रेंस है जिसको 272 तो यह वह गया और वहा 혼날 तो pl एat जाना और एक कि तो कि दो seconds बीच चुके हैं तो अगर आप यहां पर k डाल दोके तो आपको अभी की date मिल जाएगी तो इस तरह से आप लोग डेट कंस्ट्रक्टर का इस्तेमाल करके आप date यहां पर बना सकते हो अब आप में से कई लोग सोच रहे होंगे कि यह तो बहुत लंबी सी date है कोई अच्छी ब्यूटिफुल सी date किस तरह इनिशलाइज की जाए तो यहां पर अगर हम एक सिंबल सी date को इनिशलाइज कराना चाहते हैं तो मैं आप निउडेट लिग देता हूं फिर मैं लिग देता हूं यहां पर मैं देने वाला हूं 2019 और उसके बाद 9 और उसके बाद 34 तो होती नहीं यार 30 कर देता हूं ठीक है और 2029 हा ठीक है 2029 में कोई वीडियो देख रहा है तो comment करना ज़रूर ठीक है यहां पर मैं semicolon लगाऊंगा और यहां पर console.log new date अब देखते हैं कि क्या generate करता है देखो इस दिन September 30 20 29 generate कलती है date मेरे लिए और उस दिन Sunday होने वाला है तो enjoy your Sunday उन लोग को advance में बोलना हूं जो लोग देख रहा है इस date को इस वीडियो को enjoy your Sunday अपने Sunday को enjoy करो ठीक है तो यहां पर अब हम क्या करेंगे एक और तरीका देखेंगे date को initialize करने का और simply इसको मैं भी यहां पर comment out करता हूं और यहां पर आप लोग को बताना चाहता हूं कि आप लोग दे सकते हो कुछ इस तरह से सबसे पहले इसको साफ करके यहां पर आप लोग को बताता हूं आप दे सकते हो year, month, date, hours, minutes, seconds और बिलकुल सही guess किया आपने milliseconds बिलकुल बढ़िया अब यहां पर इसको इसको इस्तेमाल करके मैं कुछ इस तरह से सकता हूं मैं दे सकता हूं 2000, 2000 किया 3020 और उसके बाद मैं दे सकता हूं month में चार, date में 6, hours में 9, minutes में 3, seconds में 2, and milliseconds में 24 और अब देखते हैं कि date क्या आती है सब कुछ जो मैंने दिया था वो सब आ गया, milliseconds तो शो हो नहीं रहा है यहां पर 9 बचके 3 minute, 2 seconds, 9, 3 & 2, देखो, hours, minutes, seconds में 9, 3 & 2 है और उसी के साथ से year में तो 3020 आपने देखी लिया आपको बार बार दिखाने की ज़रूरत नहीं है और उसी के साथ से यहां पर देखो May 6 और Saturday है उस तारीक को May 6 क्यों हुआ जो कि date में मैंने 6 डाला हुआ था, मन्त में 4 डाला हुआ था, जो कि May होता है, May जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं तो इस तरह से आप लोग यह constructor भी इस्तेमाल कर सकते हैं अब इसको constructor बोलते हैं जो कि object को construct करता है और अगर आप लोग एक beginner हैं तो जादा बिल्कुल सोचो मत मैं कोँगा सबसे पहले अपनी एक मजबूती बना लो javascript में कि हाम मुझे यह चीजे आती हैं मैं नई date बना सकता हूँ, मैं नए objects बना सकता हूँ, मैं नए variables बना सकता हूँ मैं नए strengths बना सकता हूँ, मैं नए areas बना सकता हूँ, मैं सब कुछ नया बना सकता हूँ और मैं एक अच्छी website बना सकता हूँ उसमसे बड़ी बात और एक बार आप लोग एक अच्छी website बनाने में सफल हो गए वो सारी चीज़े आपको आ गही तब मैं कुछ आपसे कि आप जाओ देखो कैसे काम करती है JavaScript का engine कैसे काम करता है, JavaScript का browser कैसे काम करता है JavaScript का browser backend में किस तरह से processing करता है, वो सारी चीज़े आप फिर देखना, computer के page खोल के भी देखना कैसे काम करता है लेकिन first and foremost आपको आना चाहिए, आपका target पूरा होना चाहिए target क्या है आपका, एक सफल web developer बनना, क्योंकि जब आप जाओगे एक नौकरी के लिए और आप पूछोगे कि मुझे आप बताओगे कि मुझे आता है computer का page खोलना और उसको repair करना तो वह आपको दर्वाजा दिखा देगा, बाई सब आप चले जाओ यहांसे, क्योंकि मैं तलाश कर रहा हूँ एक अच्छे web developer की जो कि मुझे किसी भी तरह से websites बना कर दे दे, आप यह बात समझ पाएंगे यह year देता है, तो मैं अगर यहां पर console.log लिखूँ और उसके बाद लिखूँ the year is और उसके बाद मैं लिख दूँ yr तो यहां पर full year आ गया, ठीक है, तो यहां पर full year आ गया, देखते हैं आया भी कि नहीं आया, यहां सिरु बोल रहा हूँ, आ गया 3020, फिर उसी चरह get month होता है, get date होता है, कई चीज़े होती है आर जिद्दगी में, सब कुछ बताऊंगा आपको, ऐसी बात नहीं नहीं बताऊंगा तो ऐसा मैं सोचना मैं नहीं बताऊंगा, तो year के साथ साथ date है, लेकिन date का function अलाग है, ठीक है, variable भी अलग बना रहा हूँ, और मैं आपस date लिख दूँ अगर तो get date इसने मुझे इतना अच्छा एडिटर बनाया है, तो क्यों ना इस्तिमाल किया जाए, ठीक है, get month को देखते हैं, क्या है यह, get month किस चुडिया का नाम है, तो month लिख देते हैं आपर, और यहाँ पर देखो year की जगा month लिखना है, और यहाँ पर date है, तो date ही तो लिखेंगे भाई, और उ तो मैंनी चाहता है कि आप मेरे बारे में इसा बोले, और यहाँ पर hours, ठीक है, save गिया मैंने इसको, save गिया, यह क्या कह रहा है, identify date has already been declared, अरे काहे मजा कर रहे हो, और बबबवा हमरे साथ, अच्छा हाँ ठीक है, तो मैंने date already declared कर दिया, तो मैं यहाँ पर date कर दूँगा इ at, ठीक है, लग जी, अब तो चलाना पड़ेगा ना, प्रोग्राम मेरा, जावास्क्रिप्ट, इंजिन को, तो यहाँ पर देको, year अगया, 3020, जिसमें अगर कोई देख रहा है वीडियो तो comment मार देना, कि I am watching this in 3020, और मेरी आत्मा को शान्ती मिले, anyways, जो भी है, हो सकता है को technology आजा, इतना जीने की, तो मैं उसकते जिन्दा हूँ उस टाइम पर, but anyway, जो भी है, date is 6, ठीक है, यहाँ पर 6 है, देको, month क्या है, 4, मई का महीना है, तो 4, hours is 9, देको, 9 गंटे, minutes वगएर भी आप करके देख लेना, थोड़ा काम आप भी कर लिए, अगरो, सिर्फ माग में गुसेगा, तो मैं चाहता हूँ कि आप मुझे, कम से कम, एक method मुझे type करके दो, date, day को प्राप्त करने का, या फिर, आप लोग मुझे देदो, minutes, seconds को प्राप्त करने का, अपने computer में चला के देखो, अब यहाँ पर क्या है, कि यह सारे के सारे methods है, यह day, month, year return करते ह अगर आप लोग को UTC में चाहिए, UTC टाइम जोन है, और UTC कौन से टाइम जोन है, UTC अमरिका का टाइम जोन है, अमरिका का और हम तो भारती है ठहरे है, तो अगर आप लोग जब तक अमरिका में नहीं है, तो आप लोग को जो टाइम दिखा रहा है, वो यहीं का दिखा र लंडन को भी अम्रीका बोल देता ना इंडिया में तो कहीं भी बाहर चले जाए लोग भी बोलते हैं अम्रीका गया है तो एन्यवेस जो भी यह लंडन का टाइम जोन है यूटीसी यूजह इसलिए पताई कि में लें लड़न जा चुक हूं और वहाँ पर वह जाके मुझे पता चला सच बताऊं तो इतना बड़ा ग्यानी में हूं इंगे तो यहाँ पर यूटीसी किसे कहते हैं किसे नहीं कहते हैं वो छोड़ देते हैं बाते हैं हमें आपर इस्तिसी वेबसाइट बनाएंगे लेकिन अगर हम देट को change करने चाहते हैं तो क्या वो कर सकते हैं कर तो सब कुछ सकते हैं करने को तो क्या क्या नहीं कर दिया इंसान चांद पर चला गया अब यह भी Mars पे भी चले गए थे और अब देखो यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग क्या करेंगे क्या करने वाले थे हम चेंज करने वाले थे date और day तो मैं अगर यहाँ पर अपनी जो new date है उसको set date कर दूँ और उसकी set date क्या कर दूँ पांच कर दूँ उसकी date और उसके बाद मैं console.log new date कर दूँ तो क्या होगा मुझे नई date जो है मिल जाएगी जिसमें May 6 की जगा May 5 हो गया देखो और अगर मैं इसको 15 कर दूँ तो date मेरी 15 set हो जाएगी लगिन एक चीज आप लोग को दिखाना चाहत कि इसको देखो इसने एक कर दिया अगर मैं आपर 32 ना करके इसको 39 कर दूँ तो आप पर देखो इसने automatically अपने आपको 8 कर दिया है तो यह auto correction करता है ठीक है जैसे आपने बोल दिया जैसे हम लोग बोल देना कि आज 32 तारी गया अज 33 तारी के मजाक मजाक में यह इसको 33 ता तारीक आप refer करना चाहते है उसको refer कर लेगा तो इसे कहते है auto correction और यह कभी-कभी बहुत जादा काम आता है क्योंकि developers जो होते है javascript के वो कुछ ऐसा code लिख बैठते है कभी-कभी कि भूल जाते है कि जो date है वो एक से 30 या 31 तक चलती है और February का महीना है तो 28-29 वो सारी जो है वो यूज करो यह auto correction है उसको अगर आप समझते हो तो definitely आप कभी-कभी कम line of code में अपने काम को करा सकते हो ठीक है अब मैं आप पर आप लोगों को बताता हूँ dot now ठीक है अगर आप यहाँ पर यही पर लिख देता हूँ वी तो थोड़ा आल सी हो गया है अगर आप date. now कर दे तो यह क्या number written हो गया आप लोग सोच रहे हो यह क्या है तो यह क्या है यह current time stamp है यह अभी का time stamp है time stamp का क्या मतलब है यह इतने milliseconds गुजर चुके हैं वो जो मैंने देट प्रिंट करी थी न एक जैनवरी वाली एक दीट वाली जो देट वहां से अब तक कितने milliseconds बीच चुके हैं यह वो बता रहा है देखो यहाँ पर अभी इतने milliseconds बीच बीच फिर मैं और बखवास करूंगा यह milliseconds बीच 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 चले जाएंगे बीच चलता चला जाए तो इस साना से क्या है कि आप लोग यहाँ पर इस बारे में पता लगा सकते हो कितने milliseconds बीच बीच है यहाँ पर यह milliseconds बीच है इसमें तो को interest नहीं रखता है जादा लेकिन milliseconds का जो difference होता है time का difference वो कभी-कभी काम में आता है आपके जैसे कि एक codebase को कितना time लगा run होने में व अगर आप जानना चाहते हो तो आप उस codebase को run करने से पहले time को एक variable में store कर लो और उसके बाद बाद में एक नया time बना लो गटा दो और जैसे आप ऐसा करोगे तो आप लोग को मिल जाएगा वो नया time और उसका difference मिल जाएगा आप लोग को इस तरह से आप लोग जोए date.now का इस्तिमाल कर से तो बहुत ही अच्छा handy function है ठीक है अब जिस तरह मैंने आप लोग को set date बताया उसी तरह हमारे पास set month होता है, set hours होता है, set minutes होता है, set seconds होता है, set seconds को देख लेते हैं एक और कहां पी किया था set मैंने, set seconds तो यहां पर set लिगाना मैंने यह सारे methods आ गए, इ 29 कर देता हूं, ठीक है, तो देखो new date अब जब print होगी तो उसमे 29 है, और 9 तो मैंने set किया ही था, क्या चीज़ set की थी मैंने, 39 क्या चीज़ set की थी मैंने, date 39 तो set इसलिए करी थी क्योंकि उसने auto correct कर लिए अपने आपको, तो अगर मैं आपर date को सिर्फ 9 कर दूं, या फिर तो अगर आप ऐसा चाहते हो, तो बिल्कुल आप लगा सकते हो, और setTimeout, setInterval तो आपको आता ही है, एक setTimeout के अंदर एक simple code डाल दो, कि वह अपडेट करते रहो इसको हर सेकिंड में, .dinarHTML is equal to new date कर दो, या पर घड़ी आ जाएगी, बहुत simple है, करके दिखाता हूँ मैं आप लोग को, simply मैं आपर क्या करूँगा, मैं आपर लिखूँगा, मैं लिखूँगा currentTimeIs, और उसके बाद मैं spanIdTime दे दूँगा या पर ठीक है, और मैं आपर एक code लिखूँगा, functionUpdateTime, ठीक है, और मैं आपर लिखूँगा, क्या id दी थी मैंने भूल गया मैं, अरे यार बड़ी, कमजोर होगा या बदाम मगाने पड़ेंगे, memory ना बहुत कोई बदाम गिफ्ट करो यार में को, ऐसे काम नहीं चलेगा, time is equal to, मैं क्या करूँगा, मैं करूँगा, time.innerHTML is equal to, time.innerHTML में क्या करूँगा मैं, time.innerHTML में कर दूँगा, new date, जी हा, और यह चलता रहेगा मेरा, और यहां पर देखो, यह देखो, बना दी गड़ी मैंने, गड़ी बना दी मैंने, और यह मैं हटा देता हूँ, यह देखो, यह देखो न, गड़ी बना दी मैंने, और थोड़ी सी styling भी कर देता हूँ, इतनी अच्छी website बनाई है तो, थोड़ी सी styling तो बनती है, थोड़ा style तो मारी सकते हैं हम लोग, तो एक काम करूँगा, फॉंट साइज इसका कर दूँगा कितना, 23 pixel और इसका background color कर दूँगा क्या, यह कर देता हूँ, ठीक है, फिर border कर दूँगा, 2 pixel, solid और, क्या करूँगा, ग्रे कर देता हूँ, ठीक है, देखा आप लोगों ने कितने अच्छी चीज बना दी मैंने, font बड़ा करके, यहां पर बना दी, अब इसका text align भी center कर देता हूँ, देखा कितना अच्छा बन गया, उसका font weight मैंने, बोल्ड कर दिया, गर जो, इसका, मैंने, जो, date जहां पर डाली है, अगर मैं भी बोलूँ कि, जो time है, उसके font weight को, बोल्ड कर दो, यह देखो, बोल्ड कर दिया, और, अब आ रहा है, मजा कि, हा, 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 कुछ है कुछ अच्छी date दिखाई पड़ रही है, तो, I hope कि आप लोगो समझ में आयोगा, यह tutorial आप लोगो, यह website जो उमने बनाई है, mini website तो कहलो इसको, एक mini website जो बनाई है, अच्छी सी आपको पसंद आयोगी, एकदम margin padding, सब कुछ देके आपने बनाई है, और एकदम rap chick दिख र होगा, codewithdennie.com, videos, कोई भी वीडियो का आपको source code चाहिए, आपको बस क्या करना है, उस video में जाके, और code section में जाकर, आपको simply करना है, उस code को copy कर लेना है, जैसे ही करोगे, copy button पे click, जैसे ही copy button पे click करोगे, तो क्या होगा, copy, copy हो जाएगा, ठीक है, so I hope कि समझ में आ गया हो आप लोगो को, और आप लोग बिल्कुल भी जो है, इस चीज को, मतलब confusion में नहीं लेंगे, समझ गया होगे, और यहाँ पर copy button दबाना, और code आपका अपना है, कई भी पेस्ट करना, फिर जैसे कि अगर मैं इसको एक नई फाइल में पेस्ट करोगा, पूरा, मैंने code copy कर ल को खब सूरत भी बनाएंगे तो अच्छा रहेगा, अब हम लोग यहाँ पर आगे और चीज़े देगेंगे, और जल्दी website projects पराएंगे, अगर आप लोगों ने प्लेलिस्ट एकसस नहीं करी और एक like प्लीज दे दिया अगर हो वीडियो पर, अगर नहीं ठोका है अभी त इन एस वीछाई抑ास कत बनाएंगे, बनीतों के रहे बनाएंगे, आधो मे चाहँ पाईंगे प्लीज वीगिशेमे एवीचाः चाप्टा, वजा良 वाんमे बढेशा है वीचाने नहीं ए चाहँ कि और आएंगे इन एका था चाहँ उने क। अब़ह ऑनमये से टल्यों अग्